हां तो भाईयो गुसे वीडियो में तो फाइनली मैक्रो मैक्स ने अपना इन नोट टू लाउंच कर दिया इंडिया के अंदर एंड जो उसका प्राइज रखा है एंड उसके साथ आपको जो स्पेसिफिकेशन मिल रही है बाई एकदम केलर है एंड रियलमी रेडमी को एकद को नहीं करनी चाहिए थी जो इन्होंने कैमरा मॉडियोल दिया है वो बस इनको फ्रेम के साथ मोल्ड नहीं करना चाहिए था जैसे कि सैमसंग की एस टाइप में इन्होंने कुछ कर दिया है एंड वो सच में आल्मोस्ट 95% कॉपी ही लग रहा है हां मैं मानता हूं अच्छी चीज़े कॉपी करना कोई गलत बात नहीं है बट फिर भी यार यह सब चीज़े गलत इंपक्ट डालती है किसी ब्रेंड की इमेज पर अगर सिर्फ यह उस कैमरा मॉडियूल को उस फ्रेम के साथ मोल्ड नहीं करते तो भाई एकदम यूनीक डिजैन निकलके आती एंड जि इतना अच्छा कमबेक कर रही है मैक्रोमेक्स इसके बाउजूत बिल्कुल अच्छी लगती नहीं है यार बस मेरी यही सिकायत है मैक्रोमेक्स से कि आगे से ऐसी गलती कुछ ना करे अब जो होगया होगय ठीक है बट ओलर जो यह स्मार्टफोन है एक नमबर स्मार्टफोन है अगर आप कोई भी स्मार्टफोन यह सोच रहे हैं तो भाईयो इसको लो भाईयो इसको लो भाईयो अभी इतम बैस्ट है इस प्राइस में क्योंकि आगर जाके इसके पैसे बढ़ जाएंगे 1,500 तो मैं आपसे यह करना चाहूंगा कि भाईयो बैस्टील है मत छोड़ो ले लो बिल्कुल भी तो बस भाईयो यहीती वीडियो एंड आपको वीडियो पसंद आएगी अगर आपको वीडियो थोड़ा से कुछ अच्छा लगा तो लाइक कर देना एंड चैनल वे पहले बार आ रहे हो तो पिलीज साब्स्राइब कर तो यार हमको बहुती जल्दे 10 के सब्सक्राइब करने तो सब्सक्राइब करना मत भूलना मैं आप से मिलना कुछ अगरी वीडियो में बस आप अपना प्यार बना के रखिए बाकी सब्सक्राइब को बाहिए देख लेगा जया हो बज़न वे लिगे